class 10th का linear equation in two variable कर रहे हैं और कंसेप्ट lecture 5। तो प-, अ, पिछले कंसेप्ट लेक्चर में मैंने आपको एलिमिनेशन मेथड बताया था और उसके पिछले में मैंने आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड बताया था। अब ये जो है ये इस कंसेप्ट लेक्चर में कुछ स्पेशल टाइप के linear equation हम करेंगे। यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे तो four by x plus three y equal to eight है, यहाँ पर वेरिएबल डिनोमिनेटर में चला गया है। यहाँ पर क्या है, six by x minus four y is equal to minus five है। तो ये थोड़ा सा स्पेशल टाइप का हो जाता है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, सारा का सारा हमें पता है कि इस फॉर्म में होना चाहिए, a x plus b y plus c is equal to zero. अगर इस फॉर्म में है तो हम आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर तो डिनोमिनेटर में चला जा रहा है, तो इसको कैसे सॉल्व करें। तो इस केस में हम क्या करेंगे, इसे कुछ मान लेंगे। तो let one by x is equal to a मान लेते हैं, ए यहाँ पर वेरिएबल का काम करेगा, वन बाई एक्स एक मान लेते हैं। तो देखो ये क्या बन गया, ये हो गया four a plus three y is equal to eight. अब इस तरह के equation को हमको सॉल्व करने आता है। ये क्या बन जाएगा, six a minus four y is equal to minus five. अब मैं चाहूँ तो यहाँ पर एलिमिनेशन, एलिमिनेशन यूज करूँ, चाहूँ तो सब्सटीट्यूशन यूज करूँ, ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा यूज करना चाहते हो। तो देखो मैं यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड यूज करूँगा, मैं इसे equation फर्स्ट मान ले रहा हूँ, equation सेकंड मान ले रहा हूँ। तो एलिमिनेशन मेथड यूज करने के लिए मुझे किसी एक वेरिएबल के कॉ-, अ, कॉफिशिएंट को सेम करना होगा। तो मैं y को फिक्स करता हूँ, y का कॉफिशिएंट यहाँ पे 3 है, तो अगर मैं इसे 4 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 12 हो जाएगा। यहाँ पे y का कॉफिशिएंट 4 है तो इसे 3 से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये भी 12 हो जाएगा, तो दोनों को सेम हो जाएगा। तो करते हैं, तो मल्टीप्लाई करने पर क्या हो जाएगा, sixteen a plus twelve y is equal to thirty two. ये क्या हो गया, eighteen a minus twelve y is equal to minus fifteen. Solve करते हैं, सिंपल सा साइन अपोजिट है तो ऐड कर देंगे, तो ऐड करते हैं, तो ये ऐड करोगे तो ये हो गया थर्टी फोर ए, ये क्या हो जाएगा twelve y minus twelve y cancel, और ये हो गया सेवनटीन। तो ए का वैल्यू क्या आया, सेवनटीन बाई थर्टी फोर, यानी कि वन बाई टू। तो ए का वैल्यू वन बाई टू हो गया, ठीक है। अब ए हम किसे माने थे, वन बाई एक्स को, तो ए की जगह क्या लिख सकते हैं, वन बाई एक्स। तो one by x is equal to one by two, cross multiply करोगे तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, 2 आ गया। अब इसे कहाँ रख सकते हैं, आप कहीं पर भी रख लो, ठीक है, इसमें रख लो चाहे इसमें रख लो, और चाहते तो एक से भी यहाँ पर रखकर y के वैल्यू कैलकुलेट कर सकते थे, जो चाहो। मैं क्या करता हूँ, a का वैल्यू जो वन बाई टू दिया था इसी को रख देता हूँ equation फर्स्ट में।
Put a is equal to one by two in equation first. चाहो तो x का वैल्यू भी इस यहाँ पर रख सकते हो, इन दोनों में से कहीं पर भी, यहाँ से भी y का वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगा। मैं फिलहाल a का वैल्यू वन बाई टू रखता हूँ equation फर्स्ट में, तो क्या हो गया four into one by two plus three y is equal to eight. ये कैंसिल आउट होकर टू हो जाएगा, टू प्लस का है उस साइड जाएगा तो माइनस, तो क्या हो गया three y eight minus two यानी सिक्स, तो y का वैल्यू क्या हो गया सिक्स बाई थ्री यानी कि टू। तो x का भी वैल्यू आया टू और y का भी वैल्यू आ गया टू। तो इस तरीके से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, एक अगला क्वेश्चन और भी करते हैं। ये एक क्वेश्चन देखो दिया गया है two by x plus three y equal to thirteen, five by x minus four y equal to minus two, x is not equal to zero, y is not equal to zero. अब इस तरह के क्वेश्चन आपको कंडीशन इस तरह के बहुत सारा देखने को मिल जाएंगे। X not equal to zero का मतलब x zero के इक्वल नहीं होना चाहिए। अब x zero के इक्वल अगर हुआ ना तो टू बाई जीरो ये तो नॉन डिफाइन हो जाता है। अगर y zero के इक्वल तो ये नॉन डिफाइन हो जाएगा, तो नॉन डिफाइन हो जाएगा तब तो equation रहा ही नहीं, तो उसको सॉल्व कर उसको सॉल्व नहीं कर सकते। इसलिए यहाँ पे कंडीशन दे दिया है यहाँ पर x का वैल्यू कुछ भी हो सकता है लेकिन जीरो के इक्वल नहीं हो सकता है, y का वैल्यू कुछ भी होगा लेकिन जीरो के इक्वल नहीं होगा, इसलिए ये कंडीशन दिया गया है। तो इस तरह के कंडीशन आपको देखने को काफ़ी सारे मिलेंगे इस टाइप के क्वेश्चन में। हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे वन बाई एक्स को कुछ मान लेंगे, वन बाई वाई को कुछ मान लेंगे, सेम पीछे वाले क्वेश्चन की तरह, और उसे सॉल्व करेंगे और फिर उसका जो वैल्यू आएगा उसको पुट करके x और y का वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। करते हैं तो let one by x is equal to यहाँ पर a मान ले रहा हूँ and one by y is equal to b, और वन बाई वाई को b मान ले रहा हूँ। तो ये क्या हो गया, ये बन जाएगा two a plus three b is equal to thirteen हो गया। ये equation हो गया मेरा first. One by one by y को b माना हूँ और वन बाई एक्स को ए, तो यहाँ पर भी पुट करूँगा तो सेम क्या हो जाएगा five a minus four b is equal to minus two. ये हो गया मेरा equation सेकेंड। अब चाहो तो एलिमिनेशन मेथड यूज करो, चाहो तो सब्सटीट्यूशन। मैं एलिमिनेशन मेथड ज़्यादा प्रीफर करता हूँ इन कंपेयर टू सब्सटीट्यूशन, क्योंकि एलिमिनेशन मेथड में काफ़ी कम टाइम में और काफ़ी कम प्रोसेस में हो जाता है। ठीक, तो देखो मैं इसे फोर से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, और इसे थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो बी का भी कोएफिशिएंट ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये आसानी से हो गया। ठीक है, तो अब क्या हो गया, तो ये eight a plus twelve b, thirteen four जा फिफ्टी टू, इसे मल्टीप्लाई करूँगा तो fifteen a minus twelve b, ये हो गया माइनस सिक्स, ये प्लस का ट्वेल्व बी माइनस का ट्वेल्व बी, इसलिए ऐड कर देंगे, अपोजिट साइन है, तो फिफ्टीन और एट ट्वेंटी थ्री ए, ये कैंसिल आउट हो गया। फिफ्टी टू माइनस सिक्स ये हो जाएगा फोर्टी सिक्स, तो यहाँ से ए का वैल्यू आ गया forty six by twenty three यानी कि टू। तो ए का वैल्यू तो टू आ गया, लेकिन ए हमने माना किसको था, वन बाई एक्स को, तो ए के जगह पर रिप्लेस करके वन बाई एक्स लिख सकते हैं। वन बाई एक्स का वैल्यू आया टू, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो एक्स को इधर सेंड कर देते हैं, टू को इधर, तो क्या हो गया x is equal to one by two, ये हो गया हमारा एक्स का वैल्यू। सेम इसी तरीके से ए का वैल्यू अगर इन दोनों equation में किसी एक में भी रख देंगे तो हमें बी का वैल्यू आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, equation फर्स्ट में रख देते हैं। फ्रॉम फर्स्ट क्या पता है two a plus three b is equal to thirteen, a का वैल्यू टू आया हुआ है तो टू रखते हैं, plus three b is equal to thirteen, तो ये क्या हो गया फोर हो गया, फोर उस साइड जाएगा माइनस में तो नाइन हो जाएगा, तो three b is equal to nine, तो बी का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया नाइन बाई थ्री यानी कि थ्री। और बी हमने किसको माना था, बी हमने माना था वन बाई वाई को, तो बी के जगह पे रिप्लेस कर सकते हैं one by y is equal to three. हटाएंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, वाई को इधर भेज देते हैं, थ्री को इधर, तो वाई का वैल्यू क्या आ गया वन बाई थ्री। ऐसे भी कर सकते हो, इसको पलटेंगे तो थ्री बाई वन है ना यहाँ पे, अगर इसको न्यूमरेटर में भेज रहे हैं ये वन डिनोमिनेटर में जा रहा है तो ये वन न्यूमरेटर में थ्री डिनोमिनेटर में, ऐसे भी कर सकते हो। तो वाई का वैल्यू क्या आ गया वन बाई थ्री और एक्स का वैल्यू वन बाई टू। तो ये हो गया मेरा इसका सॉल्यूशन, एक्स का value one by two and y is equal to one by three. ठीक, एक ये क्वेश्चन देखो, दिया गया है six x plus three y is equal to seven x y, three x plus nine y is equal to eleven x y. अब इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करोगे, तो देखो ये एक्चुअल में पीछे वाले क्वेश्चन का ही एक टाइप है, अगर ध्यान से देखोगे तो। करते हैं, देखो कैसे करेंगे। करोगे क्या, यहाँ पर six x plus three y is equal to seven x y है, इस एक्स वाई को मैं चाहूँ तो इधर भेज सकता हूँ डिनोमिनेटर में, तो क्या हो जाएगा, ये हो गया six x plus three y divided by x y is equal to seven. Same इसी तरीके से ये क्या हो जाएगा, three x plus nine y is equal to eleven x y है, तो यहाँ पर भी एक्स वाई को मैं डिनोमिनेटर में भेज सकता हूँ, तो three x plus nine y divided by x y is equal to eleven. अब देखो एक चीज़ मैंने पहले ही बताया हुआ है, अगर आप मेरा वीडियो स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो तो, कि ए प्लस बी बाई अगर सी लिखा गया है तो मैं इसे a by c plus b by c लिख सकता हूँ, क्योंकि वापस से एलसीएम अगर लोगे तो सी आएगा और फिर यही आने वाला है, तो ये दोनों सेम चीज़ है, तो इसको स्प्लिट करना बोलते हैं। ठीक है, तो सेम उसी तरीके से मैं इसको स्प्लिट कर सकता हूँ। तो स्प्लिट करके क्या हो जाएगा, six x by x y plus three y by x y is equal to seven. तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा सिक्स बाई वाई, ये वाई से वाई कैंसिल तो three by x is equal to seven. Same इसी तरह का से इधर भी होगा, क्या हो जाएगा three x by x y plus nine y by x y is equal to eleven. तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा तो थ्री बाई वाई, वाई से वाई कैंसिल हो गया तो nine by x is equal to eleven हो गया। अब देखो अब मैं क्या कर सकता हूँ, तो सेम वन बाई एक्स को कुछ और वेरिएबल मान लिया, जैसे कि ए मान लिए, वन बाई वाई को बी मान लिए, और फिर ए और बी के लिए सॉल्व करके फिर यहाँ पर वैल्यू पुट करके एक्स और वाई के वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये ऑलरेडी मैंने आपको सिखाया हुआ है, तो इसको आगे नहीं बढ़ाते हैं, खुद से सॉल्व करो और कमेंट सेक्शन में बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। इसके लिए ये आपका होमवर्क है, इसे क्वेश्चन वन के तौर पे आप अपने पास नोट कर लो और क्वेश्चन वन के फॉर्म में आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि एक्स और वाई के वैल्यू का आंसर क्या होगा। एक ये क्वेश्चन देखो, देखो ये क्वेश्चन और भी ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। क्या करोगे, अगर एलसीएम लेते हो, क्या हुआ two by x plus three by y is equal to nine by x y दिया हुआ है, तो इसको पहले सॉल्व करो। एलसीएम अगर लेते हो तो क्या हो जाएगा, ये एक्स वाई हो जाएगा, ये एक्स एक्स कैंसिल तो वाई बचेगा, y into two two y, ये वाई से वाई कैंसिल एक्स बचेगा तो x into three three x is equal to nine by x y. अब ये एक्स वाई डिवाइड में इधर जाएगा मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में जाने की वजह से x y x y cancel हो गया, तो ये x y x y cancel हो गया, तो ये क्या हो गया two y plus three x is equal to nine. तो एक equation तैयार हो गया कि नहीं हो गया। सेम ऐसे ही इसको करेंगे तो ये क्या हो जाएगा four by x plus nine by y is equal to twenty one by x y. LCM लोगे क्या हो जाएगा x y, x x cancel y बचा, y into four four y, y से वाई कैंसिल एक्स बचा तो x into nine nine x is equal to twenty one x y. ये एल एच एस में डिनोमिनेटर में है, आर एच एस में जाएगा तो डिनोमिनेटर में चला जाएगा मल्टीप्लाई में, यानी कि डिवाइड हो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या हो गया four y plus nine x is equal to twenty one. अब ये equation आपको ऑलरेडी सॉल्व करना मैंने सिखाया हुआ है, सॉल्व कर सकते हो, तो इसको भी सॉल्व करके कमेंट सेक्शन बताओगे कि इसका एक्स और वाई का वैल्यू क्या आएगा। इसे क्वेश्चन टू के तौर पे नोट कर लो। तो ये क्वेश्चन वन और ये क्वेश्चन टू आपका होमवर्क है, आप इन दोनों को सॉल्व करोगे खुद से और मुझे कमेंट सेक्शन बताओगे कि इसके आंसर क्या क्या होंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.